Hi guys, my name is Nitish and you welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में मैं आपके लिए एक छोटा सा अनाउंसमेंट लेके आ रहा हूँ। अनाउंसमेंट ये है कि हमारा जो MLOps playlist है मैं उसको इस वीडियो में रिज्यूम करने जा रहा हूँ। सो, शायद आप लोगों में से काफ़ी लोगों को ये पता होगा कि इस साल की शुरुआत में अराउंड जनवरी में हमने MLOps का एक प्लेलिस्ट स्टार्ट किया था और उसमें दो वीडियोस भी डाले थे, but unfortunately due to some personal reasons मैं कंटिन्यू नहीं कर पाया। बट इस पूरे ड्यूरेशन में जनवरी से लेके अभी तक मुझे रेगुलरली आप लोगों की साइड से मेल्स आए और मैसेजेस आए जहाँ पर आप लोगों ने ये रिक्वेस्ट किया कि सर आप प्लीज़ MLOps का प्लेलिस्ट कंटिन्यू करो because MLOps बहुत इंपॉर्टेंट है इंटरव्यू पॉइंट ऑफ व्यू से और जब आप इंडस्ट्री में काम करोगे तब भी। So finally now I have enough time कि मैं MLOps का प्लेलिस्ट रिज्यूम कर सकता हूँ और वही मैं इस वीडियो से शुरू करने वाला हूँ। सो, मेरा प्लान ये है कि अब गोइंग फॉरवर्ड अगले पाँच छः महीनों में आ, ये जो पूरा प्लेलिस्ट है इसको मैं कंटिन्यू करना चाहता हूँ और कंप्लीट करना चाहता हूँ। सो, आज की वीडियो का मैं आपको प्लान बता देता हूँ। सो, इस पूरे वीडियो को मैं दो पार्ट्स में डिवाइड कर रहा हूँ। इन द फर्स्ट पार्ट मैं आपको एक छोटा सा Revision दूंगा बिकॉज हम बहुत दिनों के बाद रिज्यूम कर रहे हैं इस प्लेलिस्ट को, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अभी तक हमने इस प्लेलिस्ट में क्या किया है और फिर सेकेंड पार्ट में मैं इस वीडियो का जो मेन टॉपिक है वो कवर करूंगा। ठीक है, so that is the plan for today's video. So अगर हम बात करें एक क्विक Revision की, सो uh, अगर आपको याद होगा इस प्लेलिस्ट में अभी तक दो वीडियोस आपको दिखाई देंगे। The first video is why MLOps, MLOps आपको क्यों पढ़ना चाहिए, और सेकंड जो वीडियो था वो था what is MLOps, MLOps होता क्या है। अगर मैं आपको इन दोनों वीडियोस का एक क्विक Revision देना चाहूँ तो वो कुछ ऐसा होगा कि ये जो फर्स्ट वीडियो यहाँ पर मैंने एक इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस किया है और वो टॉपिक है ML systems versus software systems, right. और मैंने यहाँ पे ये बताने की कोशिश की है कि क्यों ML systems को प्रोडक्शन में डालना ज़्यादा डिफिकल्ट होता है Software सिस्टम्स के कंपैरिजन में, और उसका सबसे फंडामेंटल रीज़न ये होता है कि Software सिस्टम्स में आपको सिर्फ कोड के बारे में फ़िक्र करनी होती है, बट ML systems में कोड के अलावा भी कुछ चीज़ें होती हैं जैसे कि डेटा और आपका Machine Learning मॉडल। तो सिंस ये एडिशनल चीज़ें आ जाती हैं तो आपके सिस्टम का कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ जाता है और उस कॉम्प्लेक्सिटी के बढ़ने के कारण Machine Learning सिस्टम्स को प्रोडक्शन में लेके जाना एक डिफिकल्ट Task बन जाता है। ये पूरी चीज़ हमने इस वीडियो में कवर की थी। उसके बाद ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है सेकंड वाला, जहाँ पे हमने एकदम फंडामेंटल्स पकड़ करके ये डिस्कस किया था कि MLOps होता क्या है। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने एक बहुत इंटरेस्टिंग एनालॉजी उठाई थी। मैंने एक फूड बिजनेस का एग्जाम्पल आपको दिया था और मैंने आपसे ये फंडामेंटल क्वेश्चन पूछा था कि अगर आप एक बहुत अच्छे शेफ हो तो क्या ज़रूरी है कि आप करोड़ों का बिजनेस बना लोगे? और मैंने वहाँ पे आपको बताया था कि नहीं, सिर्फ एक बहुत अच्छा शेफ होना ज़रूरी नहीं है कि आप उससे करोड़ों का बिजनेस बना लोगे। उसके अलावा भी आपको बहुत सारी और चीज़ें चाहिए पड़ेंगी, बहुत सारा और आपको मेहनत करनी पड़ेगी to build a multi million business. और फिर उसी एनालॉजी का पैरेलल मैंने ड्रॉ किया था Machine Learning सिस्टम में, जहाँ पे मैंने आपको ये बताया था कि भले ही आप दुनिया का बेस्ट Machine Learning मॉडल बना लो, बट सिर्फ बेस्ट Machine Learning मॉडल बना लेना और उसको अपने लैपटॉप पे चला लेना is not the end goal. End goal is कि आपका वो Machine Learning मॉडल आपकी वेबसाइट में इंटीग्रेट हो और करोड़ों लोगों को सर्व करे और रेवेन्यू जनरेट करे। और इस पूरी चीज़ को करने के लिए आपको सिर्फ Machine Learning मॉडल बनाना काफ़ी नहीं है, आपको उसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें करनी पड़ती हैं। और फिर इसी पॉइंट पे मैंने MLOps को डिफाइन किया था कि MLOps is basically a set of practices and tools जो एक Machine Learning सिस्टम को प्रोडक्शनलाइज करने में हेल्प करता है। That was the main idea, right. इसके अलावा अगर आप बात करो तो मैंने इसी वीडियो में आपको MLOps के कोर एस्पेक्ट्स बताए थे कि अगर आप अपनी कंपनी में MLOps के प्रिंसिपल्स लाना चाहते हो तो आपको क्या-क्या चीज़ें करनी पड़ेंगी। तो मैंने आपको ये आठ एस्पेक्ट्स बताए थे MLOps के और इनके बारे में एक छोटा सा डिस्क्रिप्शन भी दिया था। और जाते-जाते मैंने आपको ये छोटा सा वेन डायग्राम दिखाया था कि MLOps क्यों इतना डिफिकल्ट फील्ड माना जाता है, because MLOps lies on the intersection of machine learning, because obviously आपको Machine Learning मॉडल्स तो बिल्ड करनी ही है। उसके अलावा आपको डेटा Engineering का भी आइडिया होना चाहिए, because data management is one of the core aspects as you can see यहाँ पर। तो डेटा को अच्छे से मैनेज कर पाना कम्स अंडर डेटा Engineering, और उसके अलावा डेवऑप्स। सो जो भी आप डिप्लॉयमेंट रिलेटेड चीज़ें कर रहे हो आ, वो सब कुछ डेवऑप्स के अंदर आता है। तो इन तीनों का जो मिश्रण है, मिक्सचर है, वो आपका MLOps बनता है, ठीक है। तो ये इतना हमने अभी तक कवर किया है इस प्लेलिस्ट में। और अगर आपने ये प्लेलिस्ट के वीडियोस अभी तक नहीं देखे तो I would recommend आप प्लीज़ ये दोनों वीडियोस तो एटलीस्ट देख के रेडी रहो। आ, इन दोनों वीडियोस का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, सो that आप आसानी से वहाँ तक पहुँच जाओ। और अब मैं आपको बताता हूँ कि अब गोइंग फॉरवर्ड इस प्लेलिस्ट में हम क्या करने वाले हैं। सो, मेरा गोल बहुत सिंपल है, एक एक करके मैं ये जो आठों एस्पेक्ट्स हैं ये मैं आपके सामने लाना चाहता हूँ, क्योंकि यही मेन चीज़ है MLOps में। तो अगर आपने ये आठ एस्पेक्ट्स अच्छे से समझ लिए तो फिर आप MLOps को समझ जाओगे। तो मैं आज के वीडियो में शुरुआत करना चाहता हूँ Data Management से।
Data management is one of the core aspects of MLOps and trust me इसके बिना कुछ काम हो ही नहीं सकता, बिकॉज आपको पता है Machine Learning में एवरीथिंग इज अबाउट डेटा और डेटा का सही मैनेजमेंट इस एस्पेक्ट के थ्रू होता है। सो, मैंने क्या प्लान किया है Data Management के लिए कि मैंने एक प्रॉपर रोड मैप बनाया है जो आपको भी स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। तो Data Management के अंदर जो भी चीज़ें होती हैं, जो भी चीज़ें होती हैं एकदम माइन्यूट से माइन्यूट डिटेल को मैंने इस रोड मैप में ऐड किया है। अब मेरा गोल ये है कि अगले तीन से चार वीडियोस में मैं Data Management आपको पूरी तरीके से डिकोड करके समझा दूंगा। नॉट ओनली दैट, जो सारे के सारे पॉपुलर टूल्स हैं जो आप यूज़ करते हो या कंपनीज यूज़ करती हैं Data Management के लिए, वो सब भी मैंने यहाँ पे लिख रखे हैं और मैं इनके बारे में भी आपको बताऊंगा। ठीक है, सो आज का video will be about, uh, the first three, uh, sub aspects of Data Management, which is data ingestion, data transformation and data storage. हम इन तीनों के बारे में आज बात करेंगे कि ये तीनों क्या होते हैं, इनकी ज़रूरत क्यों है, और, uh, एक एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे। और लास्ट में मैं आपको वो सारे टूल्स बताऊंगा जो इन तीनों चीज़ों को इम्प्लीमेंट करने के लिए यूज़ किए जाते हैं। सो ये हमारा प्लान ऑफ एक्शन है इस वीडियो का। I really hope मैं आपको समझा पाया अच्छे से जो भी हम प्लान कर रहे हैं इस प्लेलिस्ट में। So now I am super excited, let's continue. अब गाइज, uh, ये Data Management, uh, के अंदर डेटा इंजेशन, डेटा ट्रांसफॉर्मेशन और Data Storage पढ़ाने के पहले मैं एक चीज़ और आपको बताना चाहता हूँ और वो बताना ज़रूरी है। अगर आप यहाँ पे ध्यान दो तो Data Management के अंदर मैंने टोटल मिला के ट्वेल्व एस्पेक्ट्स लिखे हैं। सो डेटा वर्जनिंग है, फीचर स्टोर्स हैं, डेटा पाइपलाइन है, data annotation, data observability, validation, security and governance, बहुत सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे लिखी हैं। बट एक सिंपल सा अगर मैं आपसे सवाल पूछूं कि क्या ये ज़रूरी है कि अगर कोई कंपनी MLOps implement कर रही है अपने वर्कफ्लो में तो क्या उसको ये बारह के बारह सब एस्पेक्ट्स भी इंप्लीमेंट करने पड़ेंगे? The answer is no. कभी भी ऐसा नहीं होता कि कोई कंपनी जब अपने वर्कफ्लो में Data Management इंप्लीमेंट कर रही है तो वो Data Management के अंदर जो भी आता है सब चीज़ों को इंप्लीमेंट करे। ऐसा लॉजिकल नहीं है और ऐसा ज़रूरी नहीं है। ठीक है, जैसे मैं आपको एक क्विक एग्जांपल देता हूँ। यहाँ पर एक सब एस्पेक्ट है डेटा एनोटेशन। डेटा एनोटेशन मैं आपको पढ़ाऊंगा आगे चल के, बट अभी मैं आपको रफली बता दूं तो डेटा एनोटेशन का मतलब होता है डेटा लेबलिंग। मतलब आपके पास कुछ डेटा है और आप उसको लेबल करते हो, right. If I can give you a quick example, so self driving cars एक बहुत पॉपुलर यूज केस है आज की डेट में यू, uh, ए आई का। तो सेल्फ ड्राइविंग कार्स में आप क्या करते हो कि आपका एक कैमरा फीड होता है जो कॉन्स्टेंटली देखता रहता है कि आगे क्या है और उसके बेसिस पे डिसीजन मेकिंग लेता है कि उसको क्या करना चाहिए। बट ये सिस्टम काम तब करता है जब आप इसको खूब सारे डेटा पे ट्रेन कराओ, लेबल्ड डेटा पे। मतलब आपको क्या करना पड़ेगा इस सिस्टम को ट्रेन करने के लिए, पहले एक नॉर्मल गाड़ी को पूरे शहर में घुमा करके खूब सारा वीडियो इकट्ठा करना पड़ेगा।
बट सिर्फ वीडियो इकट्ठा करने से तो कुछ होगा नहीं, आपको फिर अपनी टीम को बिठाना पड़ेगा और जो भी वीडियो आपने इकट्ठा किया है उसको लेबल करना पड़ेगा कि ये देखो ये दूसरी गाड़ी जा रही है आगे से, ये एक बंदा आगे चल रहा है, यहाँ पर एक पेड़ खड़ा है, यहाँ पे दो रास्ते बन जाते हैं, तो ये आपको लेबल करना पड़ेगा। तो जब आप ये लेबलिंग कर देते हो तब आपको जो डेटा मिलता है आप उसके ऊपर अपने मॉडल को ट्रेन करते हो और उसके बाद आप अपनी गाड़ी में उसको फिट करते हो। So this is one use case जहां पर data annotation is very very important. मतलब डेटा एनोटेशन के बिना टेस्ला जैसी कंपनीज बन ही नहीं पाएंगी। बट अगर आप एग्जाम्पल लो किसी और कंपनी का, लेट्स से आप CampusX का एग्जाम्पल ले लो, हम एक Education प्रोवाइडर कंपनी है। आपको लगता है कि हमें कभी भी डेटा एनोटेशन की ज़रूरत पड़ेगी हमारे MLOps वर्कफ्लो में, अगर हम कल को डिसाइड करें कि हम हमारे Machine Learning सिस्टम्स में MLOps लगाना चाहते हैं? The answer is no. Similarly यहाँ पर डेटा गवर्नेंस है। डेटा गवर्नेंस क्या होता है? सिंपल शब्दों में आप कुछ ऐसी प्रैक्टिसेस लेके आते हो अपने सिस्टम में जिससे आप कल को किसी लीगल चक्करों में ना पड़ो, राइट? हो सकता है ना, जैसे चैट जीपीटी रिसेंटली बहुत चक्करों में पड़ गया था कि उन्होंने चैट जीपीटी को ट्रेन करने के लिए, ओपन एआई ने चैट जीपीटी को ट्रेन करने के लिए कुछ दूसरी कंपनीज का प्राइवेट डेटा यूज किया, राइट? तो यहाँ पर क्लियर कट एक लॉ सूट का केस बन गया। तो अब जो भी इस लेवल पे कंपनीज काम कर रही है, माइक्रोसॉफ्ट, फेसबुक, उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि वो डेटा गवर्नेंस इंप्लीमेंट करके रखें। But let's say I am a startup और मेरा प्रोडक्ट अभी बहुत छोटा है, मे बी सौ दो सौ लोग यूज़ करते हैं, तो for me maybe right now इस स्टेज पे data governance is not a logical thing to implement, right? तो मैं हमेशा वो चीज़ें यूज़ करूंगा इस पूरे के पूरे रोड मैप में जो मेरी कंपनी के लिए रिक्वायर्ड है। तो ये एक चीज़ मैं आपके सामने रखना चाह रहा हूँ कि भले ही यहाँ पर मैंने बारह चीज़ें लिखी हैं which covers everything that comes under data management, it is not at all necessary कि कोई कंपनी सारी की सारी चीज़ें यूज़ करे। कौन सी चीज़ें यूज़ करनी है वो उस कंपनी के यूज़ केस रिक्वायरमेंट पे डिपेंड करता है, ठीक है। सो now that ये चीज़ आपको समझ में आ गई, अब हम लोग फोकस करते हैं पहले तीन सब एस्पेक्ट्स के ऊपर, data management, sorry data ingestion, data transformation and data storage. अब ये तीनों चीज़ें समझाने के पहले एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहता हूँ, और वो ये है कि data ingestion, data transformation, data storage, ये तीनों चीज़ें Data Management के अंडर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। और भी कई चीज़ें हैं, बट ये तीन सबसे प्राइमरी चीज़ें हैं, तो इनको समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और इनको समझने का जो सबसे अच्छा तरीका है वो ये है कि इन तीनों को साथ में समझा जाए, बिकॉज ये एक दूसरे के साथ बहुत क्लोजली टाइड अप है, ठीक है। तो समझाने के लिए what I will do is I will take a use case, एक एग्जाम्पल लेके चलते हैं। हमारा एग्जाम्पल है सैमसंग, ठीक है। सैमसंग आपको पता ही है, it's a big giant company जो इलेक्ट्रॉनिक्स कंज्यूमर्स कंज्यूमर गुड्स में डील करती है, फ़ोन्स, टैबलेट्स एक्सेट्रा। सो हम थोड़ी देर के लिए ये मानते हैं कि हम सैमसंग में काम करते हैं। अब सैमसंग का जो बिजनेस मॉडल है वो कुछ ऐसा है कि वो फ़ोन्स बनाते हैं, फ़ोन्स उनके प्राइमरी प्रोडक्ट्स हैं, तो वो कई तरीकों से फ़ोन्स और अपने बाकी इलेक्ट्रॉनिक्स सेल करते हैं। सो उनका सबसे प्राइमरी मोड ऑफ सेलिंग है उनकी खुद की वेबसाइट। अगर आप सैमसंग डॉट कॉम पे जाओ, वहाँ से जा करके आप शॉपिंग कर सकते हो, राइट। सेकंड है वो ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म्स यूज़ करते हैं लाइक अमेजॉन, तो अमेजॉन पे भी आप सैमसंग के फ़ोन्स खरीद सकते हो। एंड द थर्ड इज कि सैमसंग के खुद के ऑफलाइन स्टोर्स भी हैं जहाँ से जाकर के आप सैमसंग के फ़ोन्स और बाकी की चीज़ें खरीद सकते हो, राइट। अब Samsung since it's a big company, तो वो लोग अपने डेटा के ऊपर बहुत रिलाई करते हैं डिसीजन मेकिंग के लिए। सो वो लोग हर साल क्या करते हैं कि वो हर साल ये एनालाइज करते हैं कि उनका हर प्रोडक्ट कितना बिका। लाइक like अगर उनका एक प्रोडक्ट है let's say Galaxy S twenty four ultra, तो उसने कितनी कमाई लाके दी। अगर उनका एक प्रोडक्ट है सैमसंग सैमसंग गैलेक्सी टैब, तो उसने कितना रेवेन्यू लाके दिया। अगर उनका एक प्रोडक्ट है सैमसंग गैलेक्सी वॉच, तो उसने कितना रेवेन्यू लाके दिया, राइट। तो वो अपने हर प्रोडक्ट के लिए ये डेटा एनालिसिस करते हैं कि उसने पूरे साल में कितनी कमाई करके हमें दी। और सेकंड वो क्या करते हैं कि इस डेटा से वो ये फोरकास्ट करने की कोशिश करते हैं कि अगले साल वो सामान कितना बिकेगा, ठीक है। ये इनका रिक्वायरमेंट है। सो इन शॉर्ट हमें किसी तरीके से इस फॉर्म में हमारे को डेटा चाहिए, ठीक है। फॉर्म क्या है कि हमारे पास पिछले साल का हर डेट के लिए, हर मॉडल के लिए या हर आइटम के लिए टोटल रेवेन्यू कितना था वो हमें निकाल के लाना है। मतलब अगर एक इनका प्रोडक्ट है Samsung Galaxy S four S twenty four ultra, तो हमें ये पता करना है कि चौदह जून को टोटल इस फोन को बेच करके सैमसंग ने कितना कमाया। सिमिलरली अगर हमारा एक प्रोडक्ट है गैलेक्सी वॉच, तो हमें ये पता करना है कि चौदह जून को गैलेक्सी वॉच बेच करके सैमसंग ने कितना कमाया। सिमिलरली फिर हमें इन्हीं सेम सामानों के लिए पंद्रह जून की कमाई निकालनी है, सोलह जून की कमाई निकालनी है एंड सो ऑन। एक बार मेरे पास ये डेटा आ जाएगा तो मैं दोनों काम कर सकता हूँ। मैं ये पता कर सकता हूँ for a particular financial year कोई एक प्रोडक्ट टोटल कितना रेवेन्यू लेके आया, और सेकंड में ये भी निकाल सकता हूँ कि वो प्रोडक्ट अगले साल कितना बिकेगा, ठीक है। तो इन शॉर्ट इस पॉइंट पे मेरा रिक्वायरमेंट है कि मुझे इस फॉर्म में डेटा चाहिए। दिस इज माई रिक्वायरमेंट, ठीक है। रिक्वायरमेंट डिफाइन हो गई। अब बात करते हैं कि हम इस डेटा को लाएंगे कैसे, ठीक है। सो यहां से मेन चैलेंज शुरू होता है। प्रॉब्लम क्या है कि हमारा ये जो डेटा है, ये जो डेटा हमें चाहिए है, ये एक जगह से नहीं आ रहा, ये तीन अलग जगहों से आ रहा है। पहला हमारी ऑफिशियल वेबसाइट से आ रहा है, सेकंड अमेजॉन की वेबसाइट पे भी सेल हो रहा है तो वहाँ से भी हमें कुछ डेटा मिलेगा, और हमारे ऑफिस ऑफलाइन स्टोर से भी कुछ डेटा आ रहा है, ठीक है। तो मैं आपको सेटअप समझा देता हूँ। ऑफिशियल वेबसाइट जो है वो हर सेल का ट्रांजैक्शन को नोट डाउन करती है और वो सब कुछ स्टोर होता है सैमसंग के खुद के डेटाबेस में, ठीक है। ये पूरा डेटा कि कौन सा सामान बिका, किस डेट पे बिका, कितने में बिका, ये सारा इंफॉर्मेशन स्टोर हो रहा है सैमसंग के खुद के डेटाबेस में। सेकेंड है अमेजॉन। सो अमेजॉन का क्या सीन है कि अमेजॉन ये इंफॉर्मेशन अपने पास रखता है कि कौन सा सामान बिका, किस डेट पे बिका, कितने रुपए में बिका, बट ये इंफॉर्मेशन वो सैमसंग को देता है रियल टाइम में। मतलब अभी के अभी अगर एक प्रोडक्ट बिका तो वो इंफॉर्मेशन उठ करके तुरंत सैमसंग के पास जाता है, सैमसंग को ये इंफॉर्मेशन तुरंत मिलता है रियल टाइम में। और थर्ड है ऑफलाइन स्टोर्स। तो ऑफलाइन स्टोर्स में क्या सेटअप है कि वो एक मशीन लगी हुई है, उसको पीओएस मशीन बोलते हैं शायद, और उस मशीन में वो डेटा आता है, और ये पीओएस मशीन किसी थर्ड पार्टी कंपनी की है, तो वो कंपनी का खुद का एक क्लाउड है, उनकी खुद की वेबसाइट है, और उन्होंने अपना एपीआई बना रखा है, और इस एपीआई के थ्रू सैमसंग को ये डेटा मिलता है कि कौन सा सामान बिका हमारे स्टोर में, ठीक है। तो इन शॉर्ट मुझे क्या करना है, मेरे सामने अब चैलेंज क्या है कि मुझे इन तीनों जगहों से डेटा को लेकर के आना है एक कॉमन जगह पे। मुझे डेटाबेस से भी खींच के लाना है, मुझे ये जो रियल टाइम डेटा आ रहा है इसको भी लेके आना है, और ये जो एपीआई का डेटा है ये भी मुझे लेके आना है। अब अगर आपको थोड़ा भी आइडिया होगा तो मैं रफली रफली आपको बताता हूँ कि डेटाबेस से डेटा पुल करने के लिए आपको सीक्वल की ज़रूरत पड़ेगी। I am assuming कि आप रिलेशनल डेटाबेस में चीज़ों को स्टोर कर रहे हो। रियल टाइम डेटा है तो आपको कोई आ, इस तरह का प्लेटफॉर्म यूज़ करना पड़ेगा जो रियल टाइम डेटा के साथ अच्छे से डील करे, और इसका एक एग्जाम्पल है अपाचे काफका, या फिर अमेजॉन का भी एक सर्विस है उसको काइनेसिस बोलते हैं, वो भी यूज़ किया जा सकता है। और एपीआई से डेटा फेच करने के लिए आप पाइथन यूज़ कर सकते हो। पाइथन में you have got libraries like requests, और इसकी हेल्प से आप एपीआई का डेटा फेच कर सकते हो, या फिर आप कोई और टूल भी यूज़ कर सकते हो। तो इन शॉर्ट अभी आपके सामने जो पहला चैलेंज है वो ये है कि तीन डिफरेंट सोर्सेस का डेटा अलग-अलग टूल्स की हेल्प से आपको उठा के लाना है और एक कॉमन जगह पे डंप करना है, एक जगह पे लाके रखना है। तो ये जो चीज हुई ना कि अलग-अलग सोर्सेस से आप डेटा को ला रहे हो, इसी को बुलाया जाता है data ingestion. This is called data ingestion. आपका सिस्टम डेटा इंजेस्ट कर रहा है, ठीक है। तो यही है आपका first stage of data management, और इसको हम बुलाते हैं डेटा इंजेशन, ठीक है।
आई होप आपको डेटा इंजेशन अच्छे से समझ में आ गया। सो, अब गाइज हमारे पास ये तीनों सोर्सेज का डेटा एक जगह पे आ गया है। अब मैं एक चीज़ आपको और दिखाना चाहता हूँ, समझाना चाहता हूँ कि ये तीनों जगहों पे जो डेटा है वो कैसे मेंटेन्ड है। जैसे हमारी ऑफिशियल वेबसाइट से जो डेटा आ रहा है वो एक डेटाबेस में स्टोर्ड है। तो डेटाबेस का डेटा कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है। आ, हमारे पास दो टेबल्स हैं और इन दोनों को मिला करके हमने पूरा डेटा स्टोर कर रखा है। सो, अगर आपने नॉर्मलाइजेशन का कॉन्सेप्ट पढ़ा होगा डेटाबेसेस में तो यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन अप्लाइड है। So this is the main transaction table, but transaction table में आपने डायरेक्टली प्रोडक्ट आईडी यूज किया है rather than using the product name, because आप नॉर्मलाइज करते हो डेटाबेसेस को। और प्रोडक्ट का नेम स्टोर करने के लिए आपने एक अलग टेबल बना रखा है प्रोडक्ट्स बोल के। सो, हमारे पास जो डेटा आ रहा है वो दो अलग टेबल्स में है जब हम अपने डेटाबेस से लेके आ रहे हैं। वेयर एज अगर आप अमेजोन से जो डेटा मंगा रहे हो, एक और चीज़ यहाँ पर थोड़ा और कॉम्प्लेक्सिटी ऐड करने के लिए मैं एग्जाम्पल में ये मान रहा हूँ कि अमेजोन के थ्रू जो स-, अ, पूरा का पूरा प्रोडक्ट्स बिक रहे हैं ये इंडिया में है। इंडिया में जो भी हमारा सेल हो रहा है वो अमेजोन के थ्रू हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर जो डेटा मुझे मिल रहा है रियल टाइम डेटा, वो स्ट्रेट फॉरवर्ड है। यहाँ पे सीधे सीधे जैसे ही कोई सेल होता है, जैसे 14 जून को एक एस ट्वेंटी फोर अल्ट्रा बिका, तो सीधे उसका रिकॉर्ड मेरे पास आ जाएगा। ये देखो जहाँ पे ये रहेगा कि वो किस डेट पे बिका, किस टाइम पे बिका, क्या चीज़ बिका और कितने रुपए में बिका, ये इन्फॉर्मेशन मेरे पास आ गया। सिमिलरली उसी दिन एक दूसरा प्रोडक्ट बिका है गैलेक्सी वॉच 6 और वो इक्कीस हज़ार रुपये में बिका है। और फिर 15 तारीख को फिर से एक एस ट्वेंटी फोर अल्ट्रा बिका है, वो एटी नाइन थाउजेंड में बिका है। बट यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है कि ये जो डेटा है ये रुपीज़ में बता रहा है, बिकॉज ऑब्वियसली इंडिया में सेल हो रहा है तो वहाँ की करेंसी के हिसाब से हो रहा है। और ऑफलाइन स्टोर से जो डेटा आ रहा है वो भी स्ट्रेट फॉरवर्ड है, अ, और हमारे ऑफलाइन स्टोर्स यूएस में है, थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं। तो सब कुछ सेम है, बस हमारा जो अमाउंट है वो यूएसडी में है। तो यू कैन सी कि भले ही हम पूरा का पूरा डेटा उठा के ले आए तीनों सोर्सेज से, बट अब इसको मर्ज करके इस फॉर्म में लाना जिस फॉर्म में रिक्वायरमेंट है वो थोड़ा सा ना डिफिकल्ट है। तो यहाँ पे ना आपको कुछ चीजें करनी पड़ेंगी। सबसे पहले तो आपको ये जो डेटाबेस से डेटा आ रहा है इसको डीनॉर्मलाइज करना पड़ेगा, डीनॉर्मलाइज करना पड़ेगा। सो डीनॉर्मलाइज करने का मतलब है आप सीक्वल का ज्वाइन स्टेटमेंट लिखोगे और उससे क्या होगा, आपके पास इस फॉर्म में डेटा आ जाएगा। बेसिकली आपने प्रोडक्ट आईडी पे ज्वाइन कर दिया, दिस इज योर डेटा, ठीक है। अब आपके पास यहाँ पे भी डीनॉर्मलाइज डेटा है, यहाँ पे भी डीनॉर्मलाइज डेटा है और यहाँ पे भी डीनॉर्मलाइज डेटा है। अब आप क्या करोगे, आ, आप इन तीनों डेटा को कॉन्कैटिनेट करोगे, ठीक है। स्टेप टू इज कॉन्कैटिनेशन।
कॉन्कैटिनेट हो गया। उसके बाद आप डेटा को सॉर्ट करोगे किस चीज के बेसिस पे, डेट के बेसिस पे। जो सबसे पहले चीज बिकी है वो सबसे ऊपर आएगी, जो बाद में बिकी है वो नीचे जाएगी। This is step number two. Step number three is कि आप ये जो अमाउंट वाला कॉलम है उसको आप नॉर्मलाइज करोगे। नॉर्मलाइज करने का मतलब है कुछ जगहों पे वो यूएसडी में है, कुछ जगहों पे वो इंडियन रुपीज में है, तो आप सबको सेम करेंसी फैक्टर पे लेके आओगे यूएसडी में, बिकॉज आप यूएस बेस्ड एनालिसिस कर रहे हो। और एक बार जब ये पूरा डेटा नॉर्मलाइज हो गया हर सेंस में, अब बस आपको लास्ट स्टेप में क्या करना है, आपको एग्रीगेट करना है। अब आप क्या करोगे, आप ग्रुप बाय लगाओगे डेट के बेसिस पे, ठीक है, डेट और प्रोडक्ट के बेसिस पे। और जैसे ही आप ये ग्रुप बाय लगाओगे आपको ये टेबल मिल जाएगा कि किसी एक पर्टिकुलर डेट पे कोई एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट ने टोटल कितना रेवेन्यू जनरेट किया। एग्रीगेट करके आप सम करोगे, ठीक है। तो इन शॉर्ट यहाँ पे एक बार जब डेटा आपके पास आ गया उसके बाद भी आपको काफी चीजें करनी पड़ी। आपको सबसे पहले क्या करना पड़ा, आपको डी नॉर्मलाइज करना पड़ा डेटाबेस से आने वाले डेटा को। उसके बाद आपको तीनों डेटा को कॉन्कैटिनेट करना पड़ा। उसके बाद आपको अमाउंट वाले कॉलम को नॉर्मलाइज करना पड़ा बिकॉज वो अलग-अलग करेंसी में था। उसके बाद फिर आपको फाइनली एग्रीगेट लगाना पड़ा और एग्रीगेट लगा के सम करना पड़ा। तब जाके आपको फाइनली उस शेप में और उस फॉर्म में डेटा मिला जिसके ऊपर अब आप अपना एनालिसिस रन कर सकते हो। तो ये जो इतनी मेहनत आपने की, इस स्टेज को बुलाया जाता है डेटा ट्रांसफॉर्मेशन। और ये आपको हमेशा करना पड़ता है। कभी भी डेटा जब आपके पास आता है तो आपके मनपसंद फॉर्म में नहीं रहता है, उसको आप ट्रांसफॉर्म करते हो to bring it in a form जहां से वो यूजेबल बन पाए। तो this is the second stage of data management and this is called data transformation. I hope आप समझ पा रहे हो। सो गाइज, हमारा डेटा हमें मिल चुका है after the first two stages. हमने डेटा इंजेशन कर लिया, डेटा ट्रांसफॉर्मेशन कर लिया और फाइनली मेरे पास मेरे डिजायर्ड फॉर्मेट में डेटा मेरे सामने है। अब इस डेटा को ना कई लोग यूज कर सकते हैं। हमारी डेटा एनालिसिस टीम आकर के इसको उठा करके रिपोर्ट्स बना सकती है, डैशबोर्ड्स बना सकती है। हमारी डेटा साइंस टीम आकर के इसके ऊपर फोरकास्टिंग चला सकती है, मॉडल्स बिल्ड कर सकती है। In short, this is a very useful piece of data जो कि हमारे कंपनी में अक्रॉस डोमेन्स खूब यूज होने वाला है, राइट। अब ऑब्वियसली अगर कोई चीज़ बहुत यूजफुल है तो हमें उसको कहीं ना कहीं पे स्टोर करना चाहिए और वही है हमारा थर्ड स्टेज, Data storage. सो जैसे ही आपको आपके डिजायर्ड फॉर्मेट में डेटा मिल जाता है, उसके बाद आपका आखिरी काम बचता है कि आप उसको सही जगह पे स्टोर करते हो। ठीक है, अब स्टोरेज के लिए बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ क्या-क्या ऑप्शंस होते हैं। So you can see depending on आपका रिक्वायरमेंट कैसा है, आप उसको चार पाँच अलग अलग ऑप्शंस में स्टोर कर सकते हो। एक सबसे कॉमन जो ऑप्शन है वो है डेटा वेयरहाउस। अगर आपने O L T P, OLAP का कॉन्सेप्ट सुना होगा तो आपको शायद पता होगा कि डेटा वेयरहाउस क्या होता है। Data warehouse is in a way analytical database बुलाते हैं। सो आपकी पूरी कंपनी में एनालिटिक्स रिलेटेड जो भी रिक्वायरमेंट्स हैं उसके लिए जो भी डेटा रिक्वायर्ड होता है उसको हम डेटा वेयरहाउस में स्टोर करते हैं और ये डेटा जनरली स्ट्रक्चर्ड डेटा होता है। ठीक है, तो आप डेटा वेयरहाउस में स्टोर कर सकते हो अपने डेटा को। कभी-कभी ऐसा होता है कि आपका जो एनालिटिक्स वाला डेटा है वो अनस्ट्रक्चर्ड होता है, तो उसको हम डेटा लेक में स्टोर करते हैं। बट अगर लेट्स से आपकी कंपनी उतने मैच्योर स्टेज में नहीं है जहाँ पर वो डेटा वेयरहाउस या डेटा लेक्स वाला सॉल्यूशंस यूज करे, तो आप सिंपली उसको डेटाबेसेस में भी स्टोर कर सकते हो। हालाँकि ये रिकमेंडेड नहीं है, बट आप उसको डेटाबेस में स्टोर कर सकते हो टेक्निकली। बहुत बड़ा डेटा है, अनस्ट्रक्चर्ड डेटा है, तो आप उसको नो सीक्वल डेटाबेस में स्टोर कर सकते हो। इनफैक्ट अगर आपने सिंपली एक सी एस वी फाइल बना के रखी है और आप उसको कहीं पे स्टोर करना चाहते हो, तो आप उसको फाइल स्टोरेज या ऑब्जेक्ट स्टोरेज में भी स्टोर कर सकते हो। ठीक है, इट डिपेंड्स कि आपकी कंपनी का जो मेच्योरिटी लेवल है in terms of tools usage वो कितना है, उसके बेसिस पे ये चार पाँच ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल रहते हैं। तो इसको बोला जाता है Data Storage. सो नटशेल में हमने तीन चीजें पढ़ी, डेटा इंजेशन, मल्टीपल सोर्सेज से डेटा को लाना, डेटा ट्रांसफॉर्मेशन, उसको इस तरीके से ट्रांसफॉर्म करना कि हमारे मनपसंद के फॉर्मेट में वो ढल जाए, और थर्ड, जैसे ही हमारे मनपसंद के फॉर्मेट में ढल जाए हम उसको कहीं पे स्टोर कर लेते हैं ताकि हम उसको रीयूज करते रहें। ठीक है, अब data ingestion, data transformation, data storage, ये बहुत टेक्निकल टर्म्स हैं, बट इन तीनों स्टेजेस के लिए एक बहुत कॉमन टर्म यूज किया जाता है। जैसे कि अगर मैं आपको बताऊँ, डेटा इंजेशन को इंडस्ट्री में एक्सट्रैक्ट के नाम से बुलाया जाता है, डेटा ट्रांसफॉर्मेशन को ट्रांसफॉर्म के नाम से बुलाया जाता है, और Data Storage को लोड के नाम से बुलाया जाता है। और इन तीनों चीजों को साथ में हमेशा किया जाता है, इसीलिए हम इसको एक्सट्रैक्ट ट्रांसफॉर्म लोड पाइपलाइन बुलाते हैं, या फिर इन शॉर्ट ETL pipeline बुलाते हैं। और क्या ही बताऊँ मैं आपको इसके इंपॉर्टेंस के बारे में। एक पूरा का पूरा जॉब रोल डिफाइंड है इसके इर्द गिर्द, जिसको हम डेटा इंजीनियर बोलते हैं। डेटा इंजीनियर एक ऐसा बंदा है जिसका mostly day to day basis पे यही काम होता है कि वो ये ETL pipelines बनाता है, इनकी देखरेख करता है, कल को अगर कोई प्रॉब्लम होती है इन पाइपलाइंस में तो उसको फिक्स करता है। सो या ये Data Management का सबसे कोर प्रोसेस है, ऐसा आप बोल सकते हो। ठीक है, तो now that you have this conceptual understanding कि एक्सट्रैक्ट ट्रांसफॉर्म लोड पाइपलाइन होता क्या है। अब मैं आपको बताता हूँ कि इसको बिल्ड करने के लिए कौन से Tools यूज किए जाते हैं। तो गाइस सबसे पहले बात कर लेते हैं डेटा इंजेशन Tools के बारे में। तो इंजेशन, जैसा कि मैंने आपको बताया, कई जगहों से आप डेटा इंजेस्ट करते हो। सो, अगर आप किसी एपीआई के थ्रू कर रहे हो तो Python could be a tool, because आप पाइथन का कोड लिख करके वो एपीआई का डेटा ला रहे हो। डेटाबेसेस के साथ काम कर रहे हो तो SQL could be a tool. अगर आप रियल टाइम डेटा के साथ काम कर रहे हो तो फिर आप अपाचे काफका जैसी एक सर्विस यूज़ कर सकते हो या फिर काइनेसिस जैसी सर्विस यूज़ कर सकते हो। तो ये प्राइमरीली यही Tools यूज़ होते हैं if you talk about data ingestion. If you talk about data transformation, तो ट्रांसफॉर्मेशन के लिए जो प्राइमरी टूल है वो है पैंडाज पाइथन, जो सबसे ज़्यादा यूज़ होता है। बट let's say अगर आप बहुत ह्यूज डेटा के साथ काम कर रहे हो, बिग डेटा के साथ काम कर रहे हो, तो वहाँ पे पाइथन आपको उतने अच्छे रिजल्ट्स नहीं देगा। तो आप स्पार्क यूज़ कर सकते हो या फिर इसका पाइथन इम्प्लीमेंटेशन जो है पाई स्पार्क, वो आप यूज़ कर सकते हो। Data Storage में चीज़ें इंटरेस्टिंग है, uh, अलग अलग वेराइटीज़ हैं, तो मैं हर वेराइटी का आपको एक एक एग्जांपल दे देता हूँ। If you are using a database जहाँ पर आप डेटा स्टोर करना चाहते हो, तो फिर यहाँ पे आपके पास ऑप्शंस आ जाते हैं माई सीक्वल या फिर ओरेकल या फिर माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस। जितने भी आपको सीक्वल डेटाबेसेस पता है, all of them are good options. अगर आप नो सीक्वल डेटाबेस में स्टोर करना चाहते हो तो MongoDB is a good option, right. Data warehouse की अगर आप बात करो तो डेटा वेयरहाउस में आपके पास ऑप्शन में आता है सबसे पहले स्नोफ्लेक, uh, काफ़ी फेमस है, आपने नाम सुना होगा शायद। ए डब्ल्यू एस का रेड शिफ्ट या फिर गूगल का बिग क्वेरी, ये भी शायद आपने सुना होगा। कैगल वगैरह पे इसके काफ़ी डेटा सेट्स रहते हैं। डेटा लेक में आप एस थ्री जैसी सर्विस पे भी कर सकते हो। सो डेटा लेक में ऐसा कोई प्रॉपर टूल uh, इस पॉइंट पे मुझे याद नहीं आ रहा। ऑब्जेक्ट uh, स्टोरेज की बात करो तो S three is one of the options, A W S का एस थ्री। और फाइल स्टोरेज के लिए आप गूगल ड्राइव जैसा सर्विस यूज कर सकते हो। ठीक है, तो ये हो गए आपके इंडिविजुअल Tools जिनको मिला करके आप एक ETL Pipeline बना सकते हो। बट मार्केट में बहुत सारे ऐसे भी Tools अवेलेबल हैं जहां पर आपको अलग-अलग इंडिविजुअल Tools यूज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप एक सिंगल टूल की हेल्प से ये पूरा काम कर पाओगे। सो ओवरऑल Tools के भी कुछ एग्जांपल्स मैं आपको बता देता हूँ। सो अगर आप ए डब्ल्यू एस के यूनिवर्स में जाओगे तो अमेजॉन ग्लू बोल करके एक सर्विस है जिसको आप कह सकते हो कि it's an end to end ETL service, पूरा का पूरा ETL सर्विस को मैनेज करके आपको देता है। इसके अलावा अगर आप बात करो तो इंफॉर्मेटिका है एक पेड सोल्यूशन, टैलेंट है और एक अपाचे नाइफाई बोल करके सर्विस है। तो ये सारे जो प्लेटफॉर्म्स हैं इनको आप यूज कर सकते हो to build a end to end ETL pipeline. ठीक है, अब वीडियो में आज मुझे इतना ही कवर करना था। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके साथ एक प्रैक्टिकल ETL Pipeline बना के आपको दिखाऊंगा।
बट उसके पहले I really want कि आप एक होमवर्क लेके जाओ इस वीडियो से, और होमवर्क ये है कि आप जो भी टूल्स मैंने आपको बताए, आप एक बार इन टूल्स के बारे में थोड़ा गूगल सर्च करो, ठीक है। सो मैं क्या बोल रहा हूँ कि आपने जैसे एक टूल का नाम सुना कि अपाचे काफका, तो आप जाकर के अपाचे काफका की वेबसाइट देखो और समझने की कोशिश करो कि अपाचे काफका क्या है, उसके मेन फीचर्स क्या हैं, उनके मेन यूज केसेस क्या हैं, राइट। आपने ए डब्ल्यू एस काइनेसिस पढ़ा, तो आप एक बार उसकी वेबसाइट पे जाओ और समझने की कोशिश करो कि किस तरह के सिचुएशन और यूज केसेस में आप ए डब्ल्यू एस काइनेसिस यूज करते हो। स्नोफ्लेक आप बहुत सुनते हो, तो एक बार स्नोफ्लेक की वेबसाइट विजिट कर लो, थोड़ा सा उसको देखो। सो, ऐसा नहीं होगा कि बस वेबसाइट देखने से आपको चीज़ें समझ में आ जाएंगी, बट थोड़ा फेमिलियरिटी डेवलप होगा। एम एल ऑप्स में सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है स्टूडेंट्स की कि डर लग जाता है नए नए टूल्स का नाम सुन के। तो अगर आप थोड़ा भी फेमिलियरिटी डेवलप करोगे ना तो आपके लिए वो अच्छा है, आपके लर्निंग के लिए वो अच्छा है। सो इसको एज अ होमवर्क मानो और आप अपने लेवल पे कुछ रिसर्च कंडक्ट करो जो जो टूल्स मैंने आपको बताए हैं, ठीक है। So with that I I close this session. I really hope आपको कुछ तो फायदा हुआ होगा ये पूरा सेशन देख के। आई एम प्रीटी श्योर आपके दिमाग में होगा कि प्रैक्टिकल करके देखते तो और अच्छा रहता, तो वो मैंने जानबूझ के इस वीडियो में नहीं डाला, वीडियो लंबा हो जाएगा। नेक्स्ट वीडियो में I will share a practical ETL pipeline कैसे बनाया जाता है विथ you, ठीक है। So yeah that's it for this video. अगर आपने uh, इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ do subscribe, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक it, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।